हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती परीक्षा 2024 के रिजल्ट और उसके टाइपिंग के बारे में। एलडीसी भर्ती परीक्षा के रिजल्ट का बेसब्री से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं और अब आपका तेरह हजार अभ्यर्थियों का इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि एलडीसी भर्ती परीक्षा के अंदर टाइपिंग के लिए तीन गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा, जो लगभग तेरह हजार के लगभग अभ्यर्थी होंगे। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट तैयार कर लिया है और जैसे आचार संहिता हटती है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती परीक्षा 2023 के लिए जो नोटिफिकेशन निकाला गया था, जिसके अंदर शासन सचिवालय के लिए पाँच सौ चौरासी पद और राजस्थान लोक सेवा आयोग के लिए इकसठ पद, राजस्थान राज्य अधीनस्थ सेवाओं के लिए सत्ताईस सौ अट्ठासी पद गैर अनुसूचित क्षेत्र के और अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी के सात सौ चौंसठ पद यानी पैंतीस सौ बावन पद। इस प्रकार नॉन टीएसपी के चौंतीस सौ तैंतीस पद और टीएसपी के सात सौ चौंसठ पद का टोटल इकतालीस सौ सत्तानवे पदों के लिए नोटिफिकेशन निकला था, यानी एलडीसी भर्ती आपकी इकतालीस सौ सत्तानवे पदों के लिए हो रही है। रिजल्ट जारी करने की राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की पूरी तैयारी कर ली है और आपका रिजल्ट लगभग पूरा तैयार है। लेकिन दोस्तों इसी महीने के अंदर आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एलडीसी भर्ती परीक्षा 2024 का रिजल्ट जारी किया जाएगा। ये मान के चलिए आचार संहिता हटने के बाद लगभग 25 नवंबर के आसपास आपका एलडीसी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जाएगा और रिजल्ट के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट दोस्तों पहले से डेट घोषित की जा चुकी है, तो आप टाइपिंग की तैयारी नियमित रूप से करते रहे। टाइपिंग डेट क्या है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। जो परीक्षा कैलेंडर जारी किया गया था उसके अंदर लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 की टंकण गिनती परीक्षा यानी टाइपिंग टेस्ट आपकी जो 21/1/2025 से 24/1/2025 तक आयोजित करवाई जाएगी, यानी 21, 22, 23 और 24 तारीख को आपको टाइपिंग टेस्ट होने वाली है। इस प्रकार नवंबर के अंतिम सप्ताह में आपका एलडीसी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी हो जाएगा और रिजल्ट जारी करने के बाद आपकी टाइपिंग टेस्ट जनवरी में करवाई जा रही है, यानी आपके पास लगभग 20 से 25 दिन का समय बचेगा, यानी टाइपिंग के लिए आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए आप नियमित रूप से और रेगुलर टाइपिंग की तैयारी करते रहे। टाइपिंग के लिए लगभग तेरह हजार अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा। एलडीसी भर्ती के इकतालीस सौ सत्तानवे पद है और इकतालीस सौ सत्तानवे पदों के तीन गुना अभ्यर्थियों को टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई किया जाएगा, तो लगभग तेरह हजार अभ्यर्थी बनते हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट होगा और टाइपिंग टेस्ट में सफल रहे अभ्यर्थियों का अंतिम फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट दोस्तों जनवरी में आपका टाइपिंग होगी और 10 मार्च 2025 तक संभावित तिथि है, 10 मार्च 2025 तक आपका टाइपिंग का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इस प्रकार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो एक परीक्षा कैलेंडर जारी किया गया है उसमें भर्ती परीक्षा की तिथि और साथ ही संभावित रिजल्ट की तिथि जारी कर दी है और उसी के अनुसार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड कार्य कर रहा है। तो कोई भी अभ्यर्थी ये नहीं सोचे कि टाइपिंग की तिथि आगे पीछे हो सकती है, ऐसा बिल्कुल संभव नहीं होगा, क्योंकि टाइपिंग की तिथि पहले जारी की जा चुकी है और उसी तिथि को आपके टाइपिंग टेस्ट हो। टाइपिंग के लिए जैसे रिजल्ट जारी किया जाता है उसके बाद 21 से लेकर 24 जनवरी 2025 को आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी, इसको नोट कर ले और उसी के अनुसार तैयारी करें। और जैसे आपकी टाइपिंग टेस्ट होती है उसके 10 मार्च 2025 तक उसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। साथ ही लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त स्वीकृति भर्ती परीक्षा एलडीसी के लिए जो सेकंड फेज का एग्जाम होगा वह टाइपिंग टेस्ट आपकी कंप्यूटर गति परीक्षा ली जाएगी। इसके अंदर आपका 25-25 नंबर का दो पेपर होगा, जिसमें फर्स्ट पेपर में आपकी गति परीक्षण और दक्षता परीक्षा होगी, जो हिंदी की और इंग्लिश की अलग अलग की जाएगी। दोस्तों हिंदी की 25 नंबर की और इंग्लिश की 25 नंबर की आपकी टाइपिंग टेस्ट और दक्षता परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। टंकण गति परीक्षा आपकी 10 मिनट की होगी और एफिशिएंसी टेस्ट उसका 10 मिनट का होगा। इसी प्रकार इंग्लिश के अंदर भी आपकी गति परीक्षा 10 मिनट की और दक्षता परीक्षा 10 मिनट की होगी और आपको इसके अंदर दोस्तों इसको पास करना जरूरी है। इसमें दोस्तों दिव्यांगजन अभ्यर्थियों को राहत दी गई है। जो टंकण गति परीक्षा होगी उसमें दिव्यांगजन अभ्यर्थियों के जो एग्जाम में उनके अंक प्राप्त होंगे उसके आधार पर उनको औसत अंक प्रदान कर दिए जाएंगे, उनकी टाइपिंग टेस्ट नहीं ली जाएगी। यानी साथियों टाइपिंग टेस्ट पास करने के लिए आपको प्रत्येक फेज के अंदर 36% अंक प्राप्त करना जरूरी है। यानी यानी 9 नंबर आपको हिंदी और 9 नंबर इंग्लिश के अंदर आपको लाना जरूरी है। कम से कम टाइपिंग टेस्ट पास करने के लिए आपको 18 नंबर चाहिए होगा और ये नंबर दोस्तों आपके अंतिम मेरिट बनेगी उसमें भी काम आने वाले हैं। तो आपको अच्छी तरह से टाइपिंग की स्पीड बढ़ाकर और अच्छी एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग की तैयारी करनी है और टाइपिंग देनी है। इस चीज़ को ध्यान में रखकर आपको टाइपिंग टेस्ट देना है कि इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन 36% है और एस सी एस टी के लिए अभ्यर्थियों के लिए 5% की छूट दी गई है। तो आपको जितना अधिक अंक लेके आओगे उतना ही आपको फायदा होगा। जितने अंक आपने प्रथम पेपर यानी जो एग्जाम हुआ था उसमें लिया और उसके बाद टाइपिंग टेस्ट में आपने अंक प्राप्त किए, दोनों अंक जोड़े जाएंगे, उसके आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। इस प्रकार दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा कनिष्ठ लिपिक एलडीसी भर्ती परीक्षा 2024 का टाइम शेड्यूल पहले से जारी कर रखा है। कब इसकी टाइपिंग टेस्ट होगी और टाइपिंग टेस्ट के बाद कब रिजल्ट जारी होगा, मान के चलिए 25 नवंबर तक 99% आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद 21 जनवरी 2025 से 24 जनवरी 2025 तक इसका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा और टाइपिंग टेस्ट के बाद 10 मार्च 2025 तक इसका फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इस प्रकार दोस्तों राजस्थान के समस्त भर्तियों की नवीनतम ताजा अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर Telegram group RKM tech info को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको समस्त भर्तियों की नवीनतम ताजा अपडेट तुरंत प्रभाव से मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।